नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study Funda में एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं CAPF असिस्टेंट कमांडेंट एग्जामिनेशन 2024 की बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो के बारे में, जो कि है क्या Paper-2 सच में मुश्किल है? क्या Paper-2 को क्रैक करना इतना ज़्यादा मुश्किल है कि इतना हवा बना हुआ है मार्केट में कि Paper-2 मुझसे नहीं होता, मैं नहीं कर सकता Paper-2, Paper-2 को करे कैसे? बहुत सारी बातें आज इस वीडियो में करेंगे। सिर्फ एक रिक्वेस्ट आपसे, वीडियो को प्लीज़ एंड तक जरूर देखिए, चाहे आप वीडियो को 1.5x पे करके देखिए, बट एंड तक जरूर देखना विदाउट स्किपिंग, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें मैं आपके सामने ऐसी डिस्कस करूंगा आज जो आज तक किसी भी वीडियो में हमने डिस्कस नहीं की है। Syllabus के बारे में दोस्तों जरूर बात करेंगे हम, एक्चुअली में कितना बड़ा है Paper-2 का Syllabus, क्योंकि आ-, मुझे नहीं लगता कि आपको एग्जैक्ट आइडिया है Syllabus के बारे में कि CAPF Paper-2 का कितना बड़ा Syllabus है दोस्तों। ठीक है, आप लोग गुमराह रहते हो Paper-2 को लेके, एक्चुअली में करना कैसे है उसको, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। सेल्फ स्टडी से कैसे कर सकते हैं, कोई कोचिंग वाले जो आपको कराते हैं वो क्या एक्चुअली में आपको देते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। ये वीडियो कुछ बच्चों को जो है दुखदाई लग सकता है, रीज़न बीइंग मैं कड़वी बातें करता हूँ, आपको पता है मैं सच बोलता हूँ चीज़ों के बारे में, और वो एक्चुअली कड़वी लगती हैं, कोचिंग इंस्टीट्यूट्स को भी कड़वी लगती हैं। सब बातों को लेकर डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले दोस्तों आप देखिए, आज आप 22 तारीख है आज जनवरी की, और आप इस जगह अभी खड़े हैं। ऑलमोस्ट महीना जो है खत्म होने को आया है, यानी जनवरी का महीना भी आपका जाने वाला है, सिर्फ 10 दिन बाकी है आपके इस महीने के। ठीक है, 11 महीने बचे हैं सिर्फ आपके पास। और एग्जाम में अगर आप देखोगे तो फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त के फर्स्ट वीक में आपका एग्जाम है, तो सिर्फ और सिर्फ 6 महीने बाकी हैं दोस्तों। सभी बच्चों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो भी लोग अगर आप सीरियस हो अपने CAPF AC की preparation को लेके, अगर आपको ऑफिसर बनना है 2024 में, और बिलीव मी 2024 जैसा मौका आपको पूरी ज़िंदगी में कभी नहीं मिलेगा, क्योंकि बाद में तो आप ओवरेज हो जाओगे, सोचोगे कि 2025 में दूंगा, क्या पता उस टाइम पोस्ट कम आए ज़्यादा है। ये साल इलेक्शन का साल है, हर एग्जाम में आपकी दबा के भर भर के पोस्ट आपको देखने को मिलेंगी। तो प्लीज़ उठ जाइए, जाग जाइए, एक संकल्प लीजिए कि मैं इस साल जो है ऑफिसर बनूंगा और एक गवर्नमेंट जॉब जो है लूंगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। CAPF AC exam में Paper-2 का जो वैल्यू है वो क्या है, आप देखोगे पेपर 1 जो है 250 मार्क्स का है। ये मैं उनके लिए बता रहा हूँ जो बिल्कुल नए हैं, जिनको कोई आइडिया नहीं है Paper-2 का। Paper-2 आपका 200 मार्क्स का आता है और इंटरव्यू आपका 150 मार्क्स का आता है, यानी कि 1/3 जो वेटेज है वो आपकी Paper-2 की है। और 99.9% बच्चे जो है इसी के अंदर फेल हो जाते हैं। रीजन बीइंग पता ही नहीं है करना क्या है, कहाँ से करना है, कैसे करना है, शुरुआत कैसे करनी है। पेपर 1 तो सब आपको बोल देंगे भाई लक्ष्मीकांत की बुक, बुक उठा के पढ़ ले, हो जाएगा तेरा। ज्योग्राफी के लिए बोल देंगे एनसीईआरटी पढ़ ले। Paper-2 में क्या उठाओगे, ठीक है ना, उन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। अब जो है मेरा क्वेश्चन आपसे है कि स्टूडेंट जो है फेल होते क्यों एक्चुअली Paper-2 में, ठीक है, क्या वो रीजंस है और क्या सच में Paper-2 इतना डिफिकल्ट है जितना बताया जा रहा है? आप लोगों के बारे आपको इतनी जो मिसगाइडेंस दी जा रही है कि Paper-2 बहुत मुश्किल है, नहीं होगा, नहीं हो पाएगा, आप करो इसको, ऐसे हो जाएगा, वैसे हो जाएगा, ये सब मिथ है दोस्तों, ठीक है। मैं आपसे एक छोटा सा एक एक्सपेरिमेंट कराता हूँ, ठीक है। अभी 180 दिन का आपको टारगेट दे रहा हूँ मैं, ठीक है। आपके पास 6 महीने का टाइम है, आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ पे ध्यान देना है, डेली आपको 10 किलोमीटर जो है भागना है और आपका टारगेट है कि 6 महीने में आपको 1800 किलोमीटर जो है वो कंप्लीट करने हैं। डेली अगर आप 10 किलोमीटर भागोगे 180 दिन में 1800 किलोमीटर कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। तो जब तक आपके अंदर वो मोटिवेशन नहीं होगा कि नहीं यार मुझे तो पहले दिन से ही करना है, बहुत सारे बच्चे होते हैं, ठीक है, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो पहले दिन से ही 10 किलोमीटर भागना शुरू करेंगे, ठीक है। एक एक्सपेरिमेंट के तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ। कुछ बच्चे ऐसे होंगे कि नहीं यार 6 महीने का टाइम है, थोड़ी देर बाद कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, हो जाएगा, ठीक है। आपका फरवरी का महीना चला गया, आपके पास बचे पूरे 5 महीने। फिर आप में से कुछ बच्चे होंगे जो शुरू करेंगे मार्च के अंदर, तो क्या, क्या लगता है आपको कि डेली 10 किलोमीटर भागने से काम चल जाएगा? नहीं दोस्तों, ये जो 10 किलोमीटर है ये बढ़ के आपका 11, 12, 13 किलोमीटर हो जाएगा, क्योंकि एक महीने में आपने कोई काम नहीं किया, ठीक है। फिर कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो मार्च में भी एक्शन नहीं लेंगे, वो अप्रैल में उठेंगे, ठीक है। तो उनको लगेगा यार अब तो सिर्फ 4 ही महीने रह गए, अब तो डेली मुझे अगर 15 किलोमीटर भागूं तभी काम चलेगा, ठीक है। फिर कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो लास्ट में बिल्कुल यहाँ पे जाके जगेंगे 60-70 दिन पहले, और उनका टारगेट तो सेम ही है सबके लिए कि 1800 किलोमीटर भागना है, तो इनको लगेगा यार 60 दिन में तो पॉसिबल ही नहीं है, मैं कितना ही भाग लूंगा, इजंट it. तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आपको जो भी काम करना है आज से ही करना है, पहले दिन से करना है। 1 फरवरी जो है बहुत क्लोज है आपका, विद इन एक हफ्ते 10 दिन में जो आपकी 1 फरवरी आ जाएगी। तो प्लीज़ दोस्तों इस चीज़ को अपने दिमाग में बैठा लो। Paper-2 is all about marathon, it is not a one day game. ऐसा नहीं है कि एग्जाम से 50 दिन पहले उठ के आप तैयारी करना स्टार्ट करोगे और आपका हो जाएगा। हो जाएगा, एक्सेप्शन केसेस होते हैं, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, बट मैं यहाँ पे आम जनता की बात कर रहा हूँ, उस बच्चे की बात कर रहा हूँ जो गांव के बैकग्राउंड से आता है, उस बच्चे की बात कर रहा हूँ जो रिसेंटली पास आउट हुआ है, जिसको बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं है। तो आप लोगों को मेहनत लगेगी दोस्तों, और वो मेहनत जो है वो लंबे टाइम तक चलने वाली मेहनत है। ऐसा नहीं है कि लास्ट के आप 50 दिन में, 60 दिन में, 20 दिन में, 30 दिन में तैयारी करोगे और हो जाएगी, क्योंकि Paper-2 का सिलेबस सच में बहुत बड़ा है दोस्तों। आपको मैं दिखाऊंगा, आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। रीजन बीइंग अभी तक किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट ने आपको बताया नहीं है एक्चुअली में कि कितना बड़ा सिलेबस है CAPF का, जहां से आपके क्वेश्चन आते हैं और आपकी आंख खुल जाएंगे आज देख के वीडियो। पता नहीं आप धन्यवाद तो पता नहीं करोगे नहीं करोगे, बट चीज़ें आपको क्लियर, क्रिस्टल क्लियर आपके सामने हो जाएंगी, ठीक है। अब देखते हैं मेन रीजन क्या रहते हैं बच्चों के फेल होने के Paper-2 में। सबसे पहला रीजन है आप खुद कोई भी आप टाइमली एक्शन नहीं लेते हो। आपको इतनी बार बोला जाता है कि पढ़ लो पढ़ लो, स्टार्ट कर दो अपनी पढ़ाई, बहुत एग्जाम पास में आ रहा है, बट आप कोई एक्शन नहीं लेते हो। तो सबसे बड़े जो कल्प्रिट हो वो आप खुद हो दोस्तों, क्योंकि आपका खुद का प्रोक्रेस्टिनेशन है वही आपको नहीं आगे बढ़ने देता, ठीक है।
दूसरा रीजन है दूसरों के भरोसे रहना। मैंने बहुत बच्चे देखे हैं, मैंने बहुत ग्रुप्स के अंदर भी जो है मैं चेक करता रहता हूँ कि क्या चल रहा है बच्चों के उसमें, ठीक है। कोई बच्चा बोल रहा है Paper-2 की बुक दे दो, कोई बच्चा बोल रहा है यार फलाने उसका PDF दे दो, इस कोचिंग के एक्सपेक्टेड टॉपिक दे दो, यहाँ का ये दे दो, यहाँ का वो मटेरियल दे दो। इन सबसे कुछ नहीं होता दोस्तों। कितने ही टॉपिक इकट्ठे कर लो आप, कितनी Paper-2 की बुक इकट्ठी कर लो, जब तक आप खुद से मेहनत नहीं करोगे, खुद से स्टार्ट नहीं करोगे, तो इन सबका कोई फायदा नहीं है, बिल्कुल व्यर्थ है दोस्तों, ठीक है। बुक तो आपके पास पता नहीं कितनी है, सिलेक्शन हो गया होता ना अब तक, तो क्यों नहीं हुआ? ये रीजन है कि आपने कुछ एक्शन नहीं लिया है इसके ऊपर, ठीक है। उसके बाद है भटकल भाई जो हमारे हैं कि दूसरों के भरोसे रहेंगे, सर मुझे गाइड कर दो, कोई आके मुझे बता देगा तो मैं कर लूँगा, इस तरीके से कोई मुझे गाइड कर देगा, Paper-2 में ये हेल्प कर देगा। कोई कुछ नहीं करेगा भाई, आप पहले खुद की हेल्प करो, स्टार्ट तो करो। अब मैं आपकी मान लो हेल्प करना चाहता हूँ, जब आप शुरू ही नहीं करोगे क्या फ़ायदा है फिर उस चीज़ का। मैं आपको डेली आके पढ़ा भी दूंगा ना यूट्यूब पे लाइव, तब भी उसका कोई फ़ायदा नहीं जब तक आप खुद आके क्लास अटेंड नहीं करोगे। तो सबसे पहला काम है एक्शन लेना स्टार्ट करो। अभी बिल्कुल अच्छा टाइम है, छः महीने का टाइम आपके पास है, ठीक है। उसके बाद जो सबसे बड़ा मैं दोष मानता हूं वो है प्रॉपर गाइडेंस नहीं है भाई, ठीक है। अब यहाँ पे दो इशू आते हैं, एक आते हैं भाई कोचिंग इंस्टीट्यूट्स की कुछ गलती है, कुछ बच्चों की गलती है। इंस्टीट्यूट की गलती मैं इसलिए ज़्यादा नहीं मानता हूँ भाई, देखो सबको अपना काम करना है, सब अपना काम कर रहे हैं, ठीक है। बच्चों की गलती ये है कि उनको पता ही नहीं है एक्चुअली में कि करना कैसे है, ठीक है। उसके बाद है शॉर्टकट, ये भी one of the main reasons है बच्चों के फेल होने का। शॉर्टकट, क्या शॉर्टकट है? एग्जाम से पहले एक पूरी की पूरी जो है एक लिस्ट उठा लेंगे बच्चे, फलाने कोचिंग की ले ली भाई मैंने, ये फलाने टॉपर ने लिख दिया है कि ये टॉपिक आएंगे, ठीक है, आपसे बदले में कुछ पैसे चार्ज कर लेंगे दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ रुपये, उनके तो पैसे बन जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें मैं भी इंक्लूडेड हूँ दोस्तों, ठीक है, Study Funda भी इस चीज़ में इंक्लूडेड है, मैं कोई एक्सेप्शन नहीं हूँ, बट मैं रियलिटी आपको बता रहा हूँ, ठीक है। हमारे पैसे बन जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपका क्या होगा? क्या गारंटी है उस टॉपिक से कि लिस्ट आई, लिस्ट से जो है आपके टॉपिक आ ही जाएंगे? कोई गारंटी नहीं है ना, कोई देता आपको गारंटी कि आएंगे ही आएंगे। एक दो क्वेश्चन आ गया तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं आया तो फिर आप ही पछताओगे उसमें, ठीक है। दूसरा कि Paper-2 की बुक ले लो, यार बुक से क्या हो जाएगा आप खुद बताओ ना, जब तक आपने कोर में मेहनत नहीं की है, बेसिक से आपने नहीं कवर किया है, बुक से कुछ नहीं होता, ठीक है। बुक तो बहुत सारी है मार्केट में, पर सिलेक्शन नहीं हो रहा ना, उसके पीछे का भी रीजन है। उसके बाद है फेक कोचिंग गुरु, इसके बारे में आपको विद प्रूफ दिखाऊंगा और बाद में दिखाऊंगा एक्चुअली में कैसे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स आपको मिसगाइड करते हैं, कैसे आपको उनसे बचना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। रिस्पॉन्सिबल तो मैंने बता दिया, आप खुद ही हो और कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं है, ठीक है। चलिए अब इतना ज्ञान तो दे दिया सर आपने, करना क्या है वो बताइए, ठीक है। तो सबसे पहले आपका काम है गो थ्रू द Syllabus, वो भी मैं ही लेके चलूंगा, आपको टेंशन मतलब Syllabus के गो थ्रू भी मैं करा दूंगा, ठीक है। और फिर गो थ्रू द PYQs, ठीक है जी। चलिए सबसे पहले Paper-2 का Syllabus देखते हैं कि एक्चुअली में यार यूपीएससी ने बोला क्या है कि पढ़ना क्या है। सबसे अच्छी बात यूपीएससी की पता है क्या है, जो उन्होंने लिख दिया ना उससे बाहर कभी कुछ नहीं पूछते। ये मेरा वादा है आपसे, आज मैं करके जा रहा हूँ कि जो भी यूपीएससी ने अपने Syllabus में लिखा है, चाहे Paper-1 का लिखा है, Paper-2 का लिखा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिटेल Syllabus नहीं देते हैं, वो आपको खुद रिकॉर्ड करना पड़ेगा। उसमें भी Study Funda आपकी मेहनत जो है बचाएगा, मैं आपकी हेल्प कर दूंगा बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसा आपको देने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। सबसे पहले आप देखो Paper-2 का जो Syllabus है वो क्या है, general studies essay and comprehension. Paper का नाम ये है, हम वैसे Paper-2 करते रहते हैं बट एक्चुअली में जब आप देखोगे Paper-2 को क्या बोला जाता है, general studies essay and comprehension, ठीक है। Paper-2 का उम्मीद करता हूं आपको पता होगा, 80 नंबर के एसे आपके आते हैं, 6 आएंगे, उसमें से आपको 4 लिखने होते हैं, राइट। एसे के जो क्वेश्चन होंगे वो आंसर करने हैं आपको लॉन्ग नैरेटिव फॉर्म में, 300 वर्ड की फॉर्म में आपको आंसर करना है, या तो पूरा का पूरा हिंदी में या पूरा का पूरा इंग्लिश में, इसमें आपकी चॉइस होती है, वो आपको पता होगा, राइट। उसके बाद 80 मार्क्स के होते हैं टोटल। इंडिकेटिव टॉपिक देखो यूपीएससी ने खुद लिखा है इंडिकेटिव टॉपिक्स, क्या क्या टॉपिक लिखे हैं यूपीएससी ने, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, यानी कि आपका जो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से कोई भी टॉपिक आपका पूछा जा सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे आई थिंक 2013, 14 या 15 में सरदार वल्लभ भाई पटेल के ऊपर जो इन्होंने क्वेश्चन पूछा था, भीमराव अंबेडकर के ऊपर भी जो है क्वेश्चन पूछ चुके हैं, महात्मा गांधी पे भी शायद क्वेश्चन आया है, I am not 100% sure, but इस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं। Specially of the freedom struggle, freedom struggle यानी कि आपका जो 1935 के बाद वाला जो पीरियड है उससे स्पेसिफिकली आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। उसके बाद है ज्योग्राफी, सिर्फ इन्होंने ज्योग्राफी लिख दिया, उसके अलावा कुछ नहीं लिखा है यहाँ पे, ठीक है। फिर लिखा है पॉलिटी, फिर लिखा है इकोनॉमी, फिर लिखा है knowledge of security and human right issue, और फिर लिखा है एनालिटिकल एबिलिटी। ये Syllabus है आपका Paper-2 का जो मेन Syllabus है। अब इतने से Syllabus में से आप विश्वास करोगे आपका 140 नंबर का पेपर बनता है। कितने का बनता है? 140 नंबर का। ये चीज, हाँ एक चीज और भी है, जो भी मैं इस वीडियो में बात कर रहा हूं, आप किसी भी टॉपर से, जिस बच्चे ने एग्जाम क्वालिफाई किया है, जिसने एक बार, दो बार, तीन बार एग्जाम दिया है, जो भी मैं इस चीज में बोल रहा हूँ, जाके आप चेक करवाओ बाकायदा फैक्ट उस बच्चे से या टॉपर से या जो भी आपके सीनियर है, भाई बंधु है, कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट है, अगर मुझे कोई गलत साबित कर दे मैं पढ़ाना छोड़ दूंगा दोस्तों, ठीक है। ये जो भी फैक्ट मैं आपको बता रहा हूँ बिल्कुल 100% ट्रू है, इसमें कोई भी जो है अपनी तरफ से मैं कुछ ऐड नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो 140 मार्क्स जो है आपका करंट अफेयर बेस का आते हैं, जिसमें आपके 80 नंबर के ऐसे आते हैं, 20 नंबर के आपकी रिपोर्ट आती है और 40 नंबर का जो है आपका काउंटर आर्ग्यूमेंट आता है, ठीक है। तो ये टोटल जो है 140 मार्क्स का आपका कंटेंट बनता है, जो कि मेजोरिटी आपका करंट अफेयर के बेस के ऊपर जो है रहता है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद ये जो क्वेश्चन है आपके 2023 के हैं, इसमें आप देखोगे पहला क्वेश्चन आपका था cyber attacks are new kind of warfare, security का जो दोस्तों टॉपिक है। फिर आपका है India as an emerging leader in the new world order, international relations, the Indian diaspora and its contribution to the post independent India, international relation में आप डाल सकते हो इसको, या फिर आपका जो वो फ्रीडम स्ट्रगल के बाद वाला जो पीरियड है उसमें भी डाल सकते हो। Education and awareness are the critical pillars of the success of the democracy, social issues, e waste the dark side of the digital revolution, environment, the geographical and linguistic diversity of India is the real wealth, philosophical topic आपका, ठीक है। तो ये 2023 के जो आपके टॉपिक आए थे, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं थे, बट बहुत ज़्यादा आसान भी नहीं था, ठीक से जिन्होंने थोड़ा बहुत मेहनत किया होगा वो लिख के आ सकता था, लेकिन कुछ भरोसा नहीं है यूपीएससी का कि कब मुश्किल टॉपिक दे दे। जब आपके मुश्किल टॉपिक आएंगे तो बिल्कुल हवा टाइट होने वाली है, आप अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे पेपर, ठीक है।
एक काम जो Study Funda ने आपके लिए किया है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, आप बिल्कुल इसको, ये PDF जो है मैं Free Telegram Group के ऊपर अपलोड करूंगा, इसका जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये मैंने सारे के सारे टॉपिक जो है ना आपके लिए अरेंज करके दिए हैं 2023 से के सारे के सारे, 2023, 22, 21, 19, 20, 18, 17, 2013 तक के जितने भी आपके ऐसे के टॉपिक आपके आए हैं ईयर वाइज वो मैंने आपके लिए शॉर्टलिस्ट कर दिए दोस्तों। इसमें आप देखोगे cyber attack are new kind of warfare आ गया है, India as emerging leader in the new world order, ये सारे वही हैं जो आपको देख रहे हो आप, ठीक है। इसके फर्दर जाके हमने एक स्टेप और लिया है, क्या लिया है, इन सभी टॉपिक्स को ना थीम्स में डिवाइड किया है दोस्तों। आप यहाँ पे देखोगे ऐसे थीम वाइज डिवीजन, सिक्योरिटी के आज तक कितने टॉपिक आए हैं दोस्तों 2013 से लेके 2023 तक, 10-11 साल में आप देखोगे हर साल जो है एक एक दो दो क्वेश्चन जो है आपको इस थीम से देखने को जरूर मिलेंगे। अब देखो 2023 में भी सिक्योरिटी का टॉपिक था, 2022 में भी था, 2022 में एक और टॉपिक था, 21 में भी था, 20 में भी था, 19 में भी था। लास्ट के 4-5 साल से जो है आपके सिक्योरिटी के हर बार जो है टॉपिक एक आ रहा है। फिलोसॉफिकल देख लो 2023 में आया, 2022 में आया, 2019 में, 17 में। सोशल इश्यूज क्या क्या होते हैं सोशल इश्यूज आपके, वुमेन का कोई इशू है, एजुकेशन है, सोसाइटी है, पॉलिटिक्स है, हेल्थ है, मीडिया है, पॉवर्टी है, ओल्ड एज है, ट्रांसजेंडर है, पॉलिटिक्स है, ये सब आपके सोशल इश्यूज में आते हैं। सबसे ज्यादा टॉपिक इस थीम से आपके आए हैं समवेयर अराउंड 17 टॉपिक लास्ट के आने लास्ट के 10-11 साल के अंदर, ठीक है। फिर आपका एनवायरनमेंट के आप टॉपिक देखोगे अलग अलग, जैसे e waste is the dark side of digital revolution, 2023 का ये टॉपिक है आपका, ठीक है। इधर आपको अगर मैं दिखाऊं इंटरनेशनल रिलेशंस, ये अलग अलग टॉपिक आपके इंटरनेशनल रिलेशंस के हैं, फिर आपके इकोनॉमी के हैं, फिर आपके पॉलिटी के हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हैं और हिस्टोरिकल टॉपिक जो आपके हैं ये वो वाले टॉपिक। तो ये भी जो है डाटा आपको कितना टाइम लगा होगा सोचो इसको देखने में कि भाई कहाँ कहाँ से आपके टॉपिक आए। तो ये पूरा हार्डवर्क करने का रीजन ये है आपको ये बताना कि भाई अगर आप कोई कोचिंग नहीं भी ज्वाइन कर रहे हो, डजेंट मैटर यार, देखो कोचिंग से कुछ नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ कोचिंग का एक बेनिफिट होता है कि आपको चीज़ों को वेल अरेंज्ड और वेल स्ट्रक्चर्ड तरीके से आपको दे दिया जाता है। मेहनत आपके ऊपर डिपेंड करती है कि आप कितना उसमें कर रहे हो, ठीक है। जो बच्चा खुद से तैयारी कर रहा है भाई आंख मीच के ये टॉपिक फॉलो कर लो। सिक्योरिटी का एक टॉपिक है, फिलोसॉफिकल टॉपिक है, सोशल इश्यूज है, आपका एनवायरनमेंट है, ये टॉपिक की लिस्ट है। तो मतलब कुल मिला के ओवरऑल जो है 9 से 10 टॉपिक आपके बनेंगे। इनको मैं थीम्स बोलता हूँ। क्या बोलता हूँ? थीम्स। अब आगे भी आपको डिटेल में समझाऊंगा। जैसे आप यहाँ पे देखोगे ना, सिक्योरिटी है, ठीक है, इसका जो एक थीम है, तो यहाँ पे आप देखोगे टोटल 9 थीम आपकी बनेंगी। यहाँ पे पहला सिक्योरिटी की एक थीम होगी, दूसरा सोशल इश्यूज हो गए जिसके अंदर हम women, health, education, employment, poverty वगैरह इन सबको जो है कवर करते हैं। उसके बाद आपका इकोनॉमी है, फिर पॉलिटी है, फिर हिस्टोरिकल टॉपिक है, एनवायरनमेंट है, science and technology, international relation और फिलोसॉफिकल टॉपिक। ये 9 थीम आपको रेडी करनी है, ठीक है। जैसे ही ये 9 थीम आपकी रेडी हो जाएंगी, Paper-2 आपका ऑलमोस्ट 140 मार्क्स का कवर हो जाएगा। कैसे कवर होंगी ये? ये तो स्टैटिक डाटा भी है। फॉर एग्जाम्पल मैं एक छोटा सा क्वेश्चन आपसे पूछता हूँ, एक बॉर्डर मैनेजमेंट का एक टॉपिक आता है आपका इसमें, ठीक है, बॉर्डर मैनेजमेंट सिक्योरिटी का एक टॉपिक है, जम्मू एंड कश्मीर मिलिटेंसी एक टॉपिक है, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म एक टॉपिक है, ठीक है। अब ये सोचो ये इतने सारे टॉपिक हैं वो आपने कवर कर लिए, बट यार जब Paper-2 आप करते हो ना तो आपको करंट से अपडेट रहना पड़ता है। कोई भी टॉपर अगर इस बात को गलत साबित करे तो अगेन वही बात है, मैं पढ़ाना छोड़ दूंगा अगर कोई ये कहे कि नहीं जी आप तो गलत बता रहे हो, ठीक है। कुल मिला के बात ये है, जितने भी टॉपिक मैंने लिखे हैं इन टॉपिक्स के ऊपर करंट के अंदर जितने भी आपकी हैपनिंग हो रही है, जो भी न्यूज़ आपकी बन रही है, उनका आपको पता होना चाहिए और वेल स्ट्रक्चर फॉर्म में उसका डाटा आपके पास होना चाहिए। कोई भी टॉपिक आएगा उस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर डाटा अगर आपके पास है, वही डाटा सेम टू सेम आपको लिख के आना है, आपको गारंटीड मैं कह रहा हूँ सबसे ज़्यादा नंबर उसमें मिलेंगे, ठीक है। किसी के ऊपर और डिपेंड करते हैं नंबर, आपकी राइटिंग के ऊपर करते हैं, कैसे आप कंटेंट लिख रहे हो, क्या आप फॉर्मेट लिख रहे हो, कैसे आपकी हैंड राइटिंग है, जो क्या जो आपने डाटा लिखा है क्या वो सही है नहीं है, ये कुछ अलग अलग फैक्टर रहते हैं, बट वो विद Practice जो है वो आपको आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक चीज़ लिखी है यहाँ पे, correlation with current affair, this is very important, क्योंकि ये जो टॉपिक मैंने लिखे है ना यहाँ पे, ये स्टैटिक डाटा है, आपको इसको करंट अफेयर के साथ जो अपडेट करके चलना है। अब मैं उसका एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल आपको समझाता हूँ और बताऊंगा कैसे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स आपको बेवकूफ़ बनाते हैं, ठीक है। चलिए, सबसे पहले ये जो डाटा मैं आपको दिखा रहा हूँ ये हमारे पेड कोर्स का डाटा है, बट फिर भी आप लोगों की आंख खोलने के लिए आपको पता होना चाहिए कि क्या एक्चुअली में कितना डेप्थ में Syllabus है। I don't think so कि किसी भी कोचिंग ने ऐसा कोई वीडियो डाला हो कि भाई सिक्योरिटी अगर प्रिपेयर करनी है सेल्फ स्टडी से करो, कोचिंग से करो, डजेंट मैटर, ये टॉपिक अगर आपके रेडी है तो आपका 90% Syllabus सिक्योरिटी का कवर हो जाएगा, ठीक है। क्या क्या आता है आपका सिक्योरिटी में? Left wing extremism, insurgency in north east, terrorism, Jammu Kashmir issue, AFSPA act, drone attack, cyber attack, emerging technological role in internal security, media and social media, money laundering, drug trafficking, lone wolf terrorism, bioterrorism, hybrid warfare, space weaponization, ठीक है। उसके बाद आपका indigenous defence sector, legal migration, illegal migration, role of women in arm forces, Agnipath scheme, role of forces in external and internal security, state and non state actors, maritime security. ये जो Syllabus है ये मिनिमम Syllabus है आपका सिक्योरिटी का, ठीक है। अगर आपके पास ये Syllabus है, आपने प्रिपेयर इसको किया है, प्लस साथ में करंट अफेयर अगर आपने अपडेट किए हैं इस डाटा के साथ में, क्योंकि आप देखो इसमें, अब मैं एक चीज़ आपको बताता हूँ, जैसे इसमें फॉर एग्जांपल आप देखोगे टेररिज्म एक टॉपिक उठा के चलो, ठीक है। अब मान लो आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ 22 जनवरी 2024 कोई वीडियो बन रही है, हो सकता है आने वाले टाइम पे भगवान ना करे ऐसा बट हो जाए कि मार्च अप्रैल में मान लो कोई ऐसा टेररिस्ट अटैक हो जाए फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर इवेंट को अगर आप करंट इस डाटा के अंदर ऐड करोगे और तब आपसे आप उसको मिला के लिख के आओगे, क्योंकि टेररिज्म का आपका स्टैटिक डाटा आपके पास है, करंट अफेयर का जो डाटा है वो आने वाले टाइम पे आपको मिलेगा, ठीक है। उसके बाद कोई भी ऐसी हैपनिंग इन फ्यूचर होती है वो अगर आप इस डाटा के साथ जो है ऐड करके अपना एक डाटा लिस्ट पूरी तैयार करोगे, then मेरे दोस्तों कोई आपको नहीं रोक सकता अच्छे मार्क्स सिक्योर करने से Paper-2 के अंदर, ठीक है। अब इसका एक एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं, जैसे आपने पूरे के पूरा डाटा कवर किया, सारे टॉपिक्स आपने कवर किए। आपका ऐसे का टॉपिक क्या आया? Cyber attack a new kind of warfare. Security का टॉपिक है, सिक्योरिटी के बारे में हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे आपका हो गया साइबर अटैक के बारे में हमने बात की, आपका टॉपिक आ गया डायरेक्टली। आप सोचो एक बच्चा जो रैंडमली रट के आ रहा है सौ टॉपिक की लिस्ट, ठीक है, उसमें पता नहीं है टॉपिक है भी या नहीं है, और एक दूसरा बच्चा है वेल स्ट्रक्चर्ड वे में पढ़ रहा है, सारे के सारे टॉपिक्स को उसने कवर किया है, साथ में करंट अफेयर को भी कवर कर रहा है। आपको नहीं लगता ये वाला बच्चा बहुत अच्छे तरीके से लिख के आएगा इस टॉपिक को, इजंट it? तो ये चीज़ है दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे हम देखते हैं अब करंट अफेयर से इसको रिलेट कैसे करते हैं, ठीक है। ये आपका स्टेटिक टॉपिक हो गए सारे के सारे। अब करंट अफेयर की न्यूज में अब आपको पता होगा पंजाब में मृतक अग्निवीर को गार्ड ऑफ ऑनर नहीं मिला, काफी बहस रही इस न्यूज में, काफी सारा जो है अलग अलग पॉलिटिशियंस ने अपने व्यूज दिए कि नहीं इनको मिलना चाहिए, नहीं मिलना चाहिए, वो एक अलग चीज़ है देखो, बट न्यूज़ का मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब ये जो है डाटा है आपका, ये डायरेक्टली आपका कहाँ पे आएगा, अग्निपथ स्कीम में आ जाएगा। इस benefit and its impacts on the you know defence aspirants. तो इसके बारे में अगर करंट अफेयर आप ऐड कर लोगे, आपने एक बार तो पढ़ लिया अग्निपथ स्कीम का जो है क्या यूजेस है, क्या बेनिफिट है, क्यों हम इसको लेके आए थे, लेकिन आने वाले टाइम पे जो भी अपडेट्स उसके रिगार्डिंग हो रही है, अब एक बच्चे का आप एग्जाम्पल दोगे कि भाई इसको गार्ड ऑफ ऑनर नहीं मिला इस स्कीम के अंदर, ठीक है, क्योंकि जब ये स्कीम बनी थी तब हमें आइडिया नहीं था किसी को भी, राइट, लेकिन जब ये न्यूज़ में आया तब हमें पता चला ना कि भाई गार्ड ऑफ ऑनर जो है इसके अंदर इंक्लूडेड नहीं है और नहीं दिया गया। तो आप बताओ ये एक सोशल इशू है या नहीं है, ठीक है। तो जब आप स्टैटिक टॉपिक को करंट अफेयर से लिंक करोगे और तब अपना आंसर लिखोगे, definitely you will get some more marks, और यही जो है एक्यूरेट जो है आपकी अप्रोच रहती है किसी भी उसको करने की। अब एक अटैक हुआ है आपका पार्लियामेंट के ऊपर, ठीक है, सिक्योरिटी ब्रीच हुई उन्नीस दिसंबर 2023 के आसपास की न्यूज़ है। अब आपने ये सारे टॉपिक तो पढ़ लिए, टेररिज्म वगैरह जो भी आपके हैं, अब ये वाली न्यूज़ आपको पता चली तो आपका काम क्या है, ये वाले जो भी नोट्स होंगे ना आपके सिक्योरिटी के, इस नोट्स के अंदर आपको ये वाले जो डाटा है, ज़्यादा नहीं, सिर्फ ये कि कौन करने वाले कौन थे अटैक, कब हुआ, किस रीजन से हुआ, क्या उसका इंपैक्ट पड़ा, दैट्स इट, ठीक है। ये डाटा आप इसके अंदर ऐड करोगे, ठीक है, हो गए आपके नोट्स तैयार। आपको किसी लिस्ट के भरोसे नहीं रहना है, किसी Paper-2 के भरोसे नहीं रहना है। And this is believe me दोस्तों, इस तरीके से अगर आप डाटा देखो, थोड़ी मेहनत तो लगेगी, वही चीज़ है भाई, <coughs> सॉरी, डेली आपको दौड़ना तो पड़ेगा थोड़ा थोड़ा, लेकिन जब आप लास्ट में पहुंचोगे ना, आपको बिल्कुल भी थकान महसूस नहीं होगी। रीजन बीइंग आपको तो आदत होगी ना डेली दस किलोमीटर दौड़ने की। वो बच्चा जिसने चार महीने तो कुछ किया नहीं, लास्ट के एक महीने में सोचे कि मैं ये बुक कर लूंगा, वो बुक कर लूंगा, कैसे कर लोगे भाई? इस बच्चे ने जब इतना मेहनत करके तैयार किया है सब कुछ, आप लास्ट में क्या पचास पन्ने पढ़ के ऑफिसर बन जाओगे? नहीं बन सकते, ठीक है। तो ये चीज़ है। उसके बाद how coaching institutes make you fool, ठीक है, अब मैं बताता हूँ बहुत क्लासिकल एग्जाम्पल, ठीक है। अब देखो ये जो डाटा है ना, ये वाला जो भी डाटा है आपका, ये डाटा बिल्कुल सेम रहेगा। आज के आने, आज से दो साल, तीन साल बाद, तीन साल बाद, दो हज़ार इक्कीस का, दो हज़ार बाईस का सेम ही चीज़ है। क्योंकि एक बात बताओ, आप लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म कल से थोड़ी ना है, पचास साल पहले का इशू है, राइट। तो ये तो सेम चीज़ रहेगी। अब कोचिंग इंस्टीट्यूट आपके साथ क्या करते हैं, ये वाला जो डाटा है, हालांकि इतना भी नहीं देते, मुझे हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ, अगर कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट ये वाला डाटा इतना डेप्थ में आपको पढ़ाता हो ना, मुझे बता देना, मेरा नाम बदल देना, ठीक है। नहीं पढ़ाते कोई, मुझे पता है। कोचिंग इंस्टीट्यूट क्या करते हैं, एक बार उन्होंने लेक्चर रिकॉर्ड करे, ठीक है, सौ लेक्चर कर दिए, पचास कर दिए, डेढ़ सौ कर दिए, क्या फर्क पड़ता है उसी से, राइट। एक बार लेक्चर रिकॉर्ड करे और जब भी कोई Paper-2 का कोर्स ज्वाइन करता है, Paper-2 with recorded lecture, foundation course with recorded lecture, ठीक है, foundation course with recorded lecture, कोई नहीं बता रहा कि वो लेक्चर कब रिकॉर्ड हुए आपके, ठीक है। और वो लेक्चर कोई 2020 में रिकॉर्ड करके बैठा है, कोई 21 में करके बैठा है, कोई 22 में करके बैठा है, उन्हें मतलब नहीं है आपसे, उन्हें मतलब है कि कोर्स बिक गया, मेरा काम हो गया, राइट। और ये रियलिटी है। अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट ऐसा है जिसने ये फेस किया है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना, ताकि एक अवेयरनेस फैले, दूसरे बच्चों को पता तो चले रियलिटी है क्या, ठीक है। लेकिन हमारे यहाँ पे ऐसा नहीं होता है, हमारे यहाँ पे ऐसा रीजन बीइंग क्यों नहीं होता है, क्योंकि मुझे पता है कि भाई ये टॉपिक तो मैं करा दूंगा, ये टॉपिक तो यार तुम खुद भी पढ़ लोगे, दिक्कत क्या है इसमें, ये टॉपिक तुम खुद पढ़ लोगे। मेन इशू है इन चीज़ों का, ये टॉपिक्स आपको लिंक करने आने चाहिए इनके साथ, ठीक है। और ये टॉपिक की लिस्ट भी आपके पास नहीं होगी। अगर आप बोलोगे तो मुझे बताओ, हर एक टीम के बिल्कुल सारे के सारे टॉपिक जो है आपको मैं पूरी लिस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट जो है बना के दूंगा और वीडियो भी बना के दूंगा कि करना कैसे है, ठीक है। मुझे बता दो बस आप एक बार, ठीक है ना, क्योंकि मुझे बहुत बुरा लगता है जब बच्चे मायूस होकर तैयारी छोड़ते अपने बोलते हैं कि सर मेरा पेपर नहीं हुआ, Paper-2 में मैं रह गया, इस वजह से रह गया, उस वजह से रह गया, ठीक है। तो ये चीज़ है। उसके बाद इसी इसके ऊपर हम बात कर चुके हैं। तो अभी जैसे मैंने अग्निवीर वाला आपको एक बताया, पार्लियामेंट का टैग था उसके ऊपर बताया, या और भी कोई भी जो इश्यूज आपके हो रहे हैं, जो चल रहे हैं, उनको आपको जो है करंट अफेयर टॉपिक्स को स्टैटिक टॉपिक के साथ जो है प्रिपेयर करके अपना डाटा जो है तैयार करना है, ठीक है। अभी Study Funda का एक जो पुराना बैच था हमारा, Combo BATCH था एक, ठीक है, फर्स्ट Combo BATCH नवंबर में कोर्स शुरू हुआ था दोस्तों, और दिसंबर और जनवरी, अभी दिसंबर के एंड में जो है पूरा होने को आया है कोर्स, सॉरी जनवरी का एंड आने वाला है, कोर्स पूरा हो गया है। इसमें आप देखोगे सिक्योरिटी, सिक्योरिटी के सिर्फ हमारे पांच लेक्चर है दोस्तों, ये देखिए, ठीक है, दो घंटे, दो घंटे, एक घंटा चालीस मिनट, दो घंटे, दो घंटे। आप खुद सोचो, जो कोचिंग इंस्टीट्यूट सिर्फ सिक्योरिटी का एक जो टॉपिक है उसके ऊपर अगर आपकी नौ से दस घंटे की आपको क्लास अगर ले रहा है तो यार कुछ तो सिखाया होगा, समझ रहे हो आप। जितने भी टॉपिक मैंने आपको दिखाए थे ना, ये वाले सारे, ये वाले सभी टॉपिक आपको एक एक टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करके जो हमने बताया है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपका आफ्सपा एक्ट है, ये एक्ट खोलोगे, जब हमने क्लास में जो पढ़ाया है ये, इसके बारे में हमने बताया होता क्या है, क्या इसकी हिस्ट्री है आफ्सपा एक्ट की, ठीक है, कब कब लागू किया गया, क्या क्या इसके जो होते हैं ना आपके, क्या क्या इसके बेनिफिट है, आप आफ्सपा के कुछ बेनिफिट्स हैं, रीजन बीइंग जैसे अब कुछ स्पेशल पावर आपको फोर्सेस को दी जाती है तो सर्च करने में आसानी रहती है, इनके नुकसान क्या है, एब्सोल्यूट पावर जब फोर्सेस को मिल जाएगी तो मिसयूज होने के चांसेस है। तो ये सब चीज़ें हमारे इन सभी लेक्चर्स के अंदर हमने डिस्कस की हैं, ठीक है।
तो ये चीज़ है। उसके बाद इसी उसके ऊपर जो भी आपका सिक्योरिटी है हमारे समवेयर अराउंड सिक्सटी पेजेस के नोट्स जो क्लास में हमने आपको पढ़ाए हैं वो सेम टू सेम आपको मिलेंगे। तो आपकी वो जो मेहनत है, डाटा इकट्ठा करना, ढूंढना, ये सब काम तो हमने ऑलरेडी आपके लिए किया ही हुआ है दोस्तों, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जो है आपको इस तरीके का कोर्स जो है Study Funda का है। और I can proudly say in the whole country CAPF assistant commandant examination के लिए ऐसा डेटा किसी भी कोचिंग के पास नहीं है। कोई भी आपको इतना डेप्थ में नहीं पढ़ा पढ़ाता है। रीजन बीइंग इन सबको करने के लिए दोस्तों मेहनत लगती है जो हमने करी है, मेरी टीम ने की है, और मैं बहुत खुश हूँ अपनी टीम से कि इतनी मेहनत आप लोग करते हो स्टूडेंट्स के लिए। हम सब ने मिल के जो है इतना अच्छा जो है कोर्स आप लोगों के लिए बनाया है, ठीक है। चलिए उसके बाद अभी भी टाइम है दोस्तों, आंखें खोल लो अपनी। मैं ये नहीं कहूँगा कि कोचिंग ज्वाइन करो, कोई ज़रूरत नहीं है। <coughs> सभी टॉपिक आपको मिल जाएंगे, लिस्ट मैं आपको पूरी की पूरी दूंगा दोस्तों। खुद से कर सकते हो तो बहुत बढ़िया है, ठीक है। बट ये होता है ना कि यार टाइम नहीं है। छः महीने में आपको पहले आप टॉपिक को के ऊपर डाटा रिसर्च करोगे, फिर आप सीखोगे इसको कि रिप्रेजेंट कैसे करना है, बहुत टाइम लगेगा दोस्तों, ठीक है। अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो कोई भी ऐसा कोचिंग ज्वाइन करो जो आपको लाइव आके पढ़ाए, बताए आपको एक्चुअली हाँ भाई सिक्योरिटी ये है तो इसके बारे में ये पढ़ो, ठीक है ना। तो इस तरीके से अभी भी आपके पास टाइम है। I request to all of you, जो भी सिंसियर हैं प्लीज़ लास्ट में फिर वही होगा आपके साथ, आगा दौड़ पीछे छोड़ वाली चीज़ की फिर आप सोचोगे यार इस बार तो नहीं हो पाया, 2025 में देखता हूँ। जनवरी का महीना है, एक फरवरी से जो है अपनी तैयारी स्टार्ट करो या कल से ही कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। पर प्लीज़ Paper-2 को लाइट मत लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, बिना इसके काम आपका नहीं चलेगा दोस्तों, ठीक है। Study Funda के पास एक कोर्स है आपको ऑफर करने के लिए। आपकी सारी टेंशन आप हमें दो, हम आपको बदले में क्या देंगे, पूरा Paper-2 कोर्स आपका कराएंगे फ्रॉम स्क्रैच। मैं उन बच्चों को बोल रहा हूं जो बिल्कुल जिनको कोई आइडिया नहीं है Paper-2 के बारे में। पहले दिन से लेके जब भी आपकी 30-40 क्लासेस जो भी हमारी होती हैं, उन सभी क्लासेस में आपका चाहे Paper-2 का आपका रिपोर्ट राइटिंग है, चाहे आपका एसे राइटिंग है, काउंटर आर्ग्यूमेंट है, कॉम्प्रीहेंशन है, प्रिसाइज राइटिंग है, ग्रामर है, कोई भी आपका टॉपिक है, सारा का सारा फ्रॉम स्क्रैच जो है हम लोग कराते हैं। ये ये कोर्सेज की डिटेल्स हैं आपकी, यहाँ पे आप देख सकते हो। Paper-2 का जो है 7500 का कोर्स है, ठीक है, ये देखिए आप। और एक और चीज़ बाय द वे, बहुत सारी मार्केट में टेस्ट सीरीज आपको देखने को मिलेगी। I can proudly say open challenge है सब कोचिंग इंस्टीट्यूट को, आओ हमारी बराबरी करके दिखाओ। हर टेस्ट का लाइव का लाइव टेस्ट डिस्कशन जो है सिर्फ Study Funda प्रोवाइड करता है, कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट आपको लाइव टेस्ट का डिस्कशन नहीं देता है। ऑनलाइन की बात मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, ऑफलाइन में मैं भी देते हूँ, आई हैव नो आइडिया, ठीक है। तो ये, ये चीज़ें आपकी हैं। पैंतीस टेस्ट आपको Paper-1 के मिलेंगे, इसमें लाइव क्लासेस मिलेंगी। इनकेस आप लाइव क्लास मिस कर देते हो तो आपको रिकॉर्डिंग मिल जाएगी उस क्लास की। दस टेस्ट मिलेंगे आपको विद इवेल्युएशन। और हमारे यहाँ पे पता है क्या होता है, फर्स्ट टेस्ट है आपका सेक्शनल टेस्ट, उसके अंदर आपका एक ऐसे आएगा, एक रिपोर्ट आएगी। पहले हम आपको सिक्योरिटी पूरी कवर कराएंगे, ठीक है। एक रिपोर्ट राइटिंग की स्पेशल आपकी क्लास रहेगी विद एग्जाम्पल, उसमें सारे फॉर्मेट वगैरह सब सिखाएंगे। उसके बाद आपका पहला टेस्ट होगा, उसमें क्या होगा, एक आपको ऐसे देंगे हम सिक्योरिटी की थीम के ऊपर, वो Syllabus हम आपको पता है सारा का सारा उसी में से होगा। उसके बाद लिखने में जो आप गलती करते हो वो आपकी टेस्ट के अंदर हम आपको फिर इंप्रूव करके बताएंगे कि भाई आपके स्पेलिंग मिस्टेक इसके अंदर है, यहाँ पे आपका फॉर्मेट गलत है, इसको आप इस तरीके से बेटर कर सकते हो, यहाँ पे आपके ग्रामेटिकल एरर, सब कुछ। उसके बाद और क्या क्या इसमें है, पोस्ट टेस्ट डिस्कशन जो मैंने बताया, लाइव टेस्ट डिस्कस होता है सबका, ठीक है। उसके बाद one on one offline mentorship, study funda का ऑफिस है, कभी भी आप आइए Paper-2 को लेके, हम आपका स्वागत करते हैं। उसके बाद Paper-2 की शीट्स, राइटिंग शीट जो है, बच्चे जनरली कोई ए फोर साइज पे लिखता है, कोई लाइनों वाले पेज पे लिखता है। हम अपनी तरफ से इस कोर्स के अंदर जो है आपको एक बुकलेट पूरी प्रॉपर, जैसे यूपीएससी में आंसर शीट आपको मिलती है ना, वैसी शीट आपके घर पे भेजेंगे ताकि आपको लिखने में कोई दिक्कत ना हो और आपकी Practice उस हिसाब से हो ताकि एग्जाम में आपको पेजेस में कोई डिफरेंस देखने को ना मिले, ठीक है। और Paper-2 की जो पीवाईक्यूज की जो बुक है ये भी आपके इस कोर्स के अंदर इंक्लूडेड है। जो मैंने आपको टॉपिक बताए थे ना, वो सिक्योरिटी वाले और वो सब, वो सब हमारी Paper-2 बुक्स के जो है है। और ये बुक जो है Paper-2 की Study Funda ऐप के ऊपर अवेलेबल है, जिनको सिर्फ बुक चाहिए आप जाके ले सकते हो, बाकी मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ। टॉपिक्स आपको मैं वैसे फ्री ऑफ कॉस्ट दे दूंगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ये कोर्स है 500 का, इसमें डिस्काउंट रहेगा। 1 फरवरी से जो है कोर्स स्टार्ट हो रहा है, तो जितने भी एस्पिरेंट्स हैं जिनको लगता है भाई करना है, अफसर बनना है, एक स्टेप जिंदगी में आगे बढ़ना है, ये कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हो। डिटेल वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, व्हाट्सएप नंबर आपको पता है हमारा, ये लिखा हुआ है यहाँ पे, जाके इंक्वायरी आप कर सकते हो। अगेन मैं एक चीज़ बोल रहा हूँ, जरूरी नहीं है कि आपको कोर्स ज्वाइन करना है, बट अगर आपको लगता है कि नहीं भाई मुझे तो बिल्कुल जीरो से लेके और पूरा टेस्ट जो है क्वालिफाई करना ही करना है, तो आप, आपका स्वागत है इस कोर्स के अंदर। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, और टिल टाइम जय हिंद। और प्लीज़ कोई भी चीज़ अगर आपको लगे मैंने गलत बोली इस वीडियो के अंदर, कमेंट में कमेंट करके बता दो। और कोई भी बच्चा आप में से ऐसा है जिन्होंने वैसे वाले कोर्स ज्वाइन किए जिसमें कुछ पढ़ाते नहीं है, पुराने साल साल दो दो तीन तीन साल पुराने लेक्चर दे देते हैं, तो वो भी जो है कमेंट सेक्शन कमेंट करके जरूर बताइए। पूरा कमेंट सेक्शन आप सब लोगों के लिए ओपन है। और तहे दिल से धन्यवाद इस वीडियो को टिल एंड तक देखने के लिए। जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। और एक चीज़ और, Paper-2 के अगर आपको टॉपिक अगर चाहिए हर थीम के, तो मुझे कमेंट में जरूर कर-, कमेंट करके बताइए, मैं आपके लिए वो सभी टॉपिक्स की पूरी लिस्ट आपको दूंगा ताकि आप खुद से प्रिपेयर कर सको, आपको कोई भी कोचिंग ज्वाइन करने की जरूरत ना पड़े। कोचिंग का सिर्फ इतना था, ये प्रमोट करने का ये जो मैंने कोर्स आपको बताया, सिर्फ इतना रीज़न है कि काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जिनके पास टाइम कम है और वो चाहते हैं जेनुइनली कि सर हमें कुछ ऐसा मीडियम प्रोवाइड किया जाए जिससे हम जो अपनी ज-, थोड़ा सा एफर्ट करके चीज़ों को आसान बना सके। That is the only reason, नहीं तो कोई बच्चा ऐसा नहीं है जो खुद से मेहनत करे और उसका एग्जाम क्लियर ना हो, ठीक है। Again thank you so much, जय हिंद।